प्रिय दर्शकों नमस्कार। आज मैं आपको नींद की समस्या जन्म कुंडली से आप कैसे देख सकते हैं इसकी जानकारी देने वाला हूं। वर्तमान समय में देखें तो जो भागम भाग भरा जीवन हो गया है, साथ ही साथ जो मोबाइल का अधिक प्रयोग हो गया है, उसके कारण प्रायः ये देखने को मिलता है कि जो व्यक्ति की दिनचर्या है वो अस्त व्यस्त हो गई है और उसमें नींद कम आना ये भी एक बड़ी समस्या प्रायः देखने को मिल रही है। ऐसा नहीं कहा जाएगा, जैसे आप जानते हैं कि वैज्ञानिक तथ्य माने तो बचपन में सबसे ज़्यादा नींद आती है और उम्र बढ़ने के साथ में जो नींद आने की जो स्थिति है उसमें कमी आते जाती है। जैसे आप जानते हैं कि बचपन में 18 घंटे 20 घंटे तक बालक सोता है, फिर वो कम होते जाता है, 15, 14, 13, फिर एक समय पर आकर 7, 8, 6 घंटे, 7 घंटे, 8 घंटे इसमें नॉर्मल वो रुक जाता है। जो एक एवरेज माना गया है 6 से 8 घंटे, उसमें आकर के वो नींद की स्थिति रुक जाती है। लेकिन कुछ लोगों की स्थिति आप देखेंगे कि कहीं ना कहीं कम उम्र में ही वो फिर ढंग से सो नहीं पा रहे, या रात रात भर जाग करके बिता दी, नींद की गोली लेकर के उनको सोना पड़ रहा है, या अलग प्रकार की बेचैनी या घबराहट बनी हुई है। तो वैसे तो देखा जाए तो नींद न आने के कई एक कारण हो सकते हैं। उसमें आप व्यक्ति की दिनचर्या बोल सकते हैं, उसमें आप ये भी बोल सकते हैं कि किस प्रकार का भोजन उसने करा वो भी उस पर असर डालेगा। साथ ही साथ यहाँ पर अगर ग्रहीय कारण देखेंगे, ग्रह अवस्था के अनुसार देखेंगे तो उसकी मैं कुछ एक आपको 10-15 पॉइंट बताने वाला हूँ, वो आप मिलाइएगा। एक और बात है, नींद किसे कम आती है, विशेषकर जो अधिक सोचता अधिक चिंता करता हो। जैसे जल तत्वीय राशि की बात करें, व्यक्ति की राशि के ऊपर, व्यक्ति के लग्न के ऊपर जल तत्वीय राशि का प्रभाव है। जल तत्वीय राशि आप जानते हैं, कर्क राशि, वृश्चिक राशि या मीन राशि, ये तीनों जो राशियां हैं ये जल तत्वीय राशियां हैं। अब जल तत्वीय राशि का स्वभाव होता है, जल का काम क्या होता है, सदैव बहते रहना। तो जिनका जन्म जल तत्वीय राशि में होता है वो भी अधिक बातें सोचते रहते हैं, अधिक कल्पना करते रहते हैं, अधिक चिंता करते रहते हैं, तो उनके मन में भी शांति वाला प्रभाव है वो कम आता है। मैंने आपको जो पूर्व में चंद्रमा से चतुर्थ भाव की जानकारी दी, फिर बारहवें भाव की जानकारी दी, तो उसमें प्रमुखता से यही बात करी कि ये दोनों भाव आपके मा-, मानसिक स्थिति को दर्शाते हैं, मन को दर्शाते हैं। तो इसीलिए चंद्रमा से चतुर्थ भाव से भी देखा जाएगा, क्योंकि लग्न कुंडली से जो बातें मैं बता रहा हूं उसको चंद्र कुंडली से भी मिलाकर देखा जा सकता है। जैसे लग्न कुंडली मैंने कहा कि आप जानते हैं कुंडली का जो बारहवां भाव है वो हमारी नींद को दर्शाता है, हमारे शयन कक्ष को जन्म कुंडली का बारहवां भाव दर्शाता है। अब आपने ये देखा कि किसी की कुंडली में बारहवां भाव ही पीड़ित है। पीड़ित से मतलब उसका स्वामी कमजोर अवस्था में है या उस भाव में कोई पापक ग्रह कमजोर अवस्था में बैठे हैं, तो ये चीजें व्यक्ति को नींद की समस्या देते हैं। अब राहु के लिए नहीं बोल सकते ऐसा, कई बार देखने को मिला कि राहु बारहवें भाव में हो तो कई बार होता है नींद ना आए, लेकिन कई बार व्यक्ति इतना आलसी हो जाता है कि वो 10-12 घंटे सोता भी है तो भी उसकी नींद पूरी नहीं हो पाती। विशेषकर दशा आदि में तो और इसका प्रभाव बढ़ जाता है। तो ये चीजें अब अलग-अलग हो जाएंगी, लेकिन मेनली अगर देखा जाए तो पापक ग्रहों का बारहवें भाव से संबंध या चंद्रमा जहां बैठा है उससे बारहवें भाव में पापक ग्रहों का संबंध व्यक्ति को नींद की समस्या प्रदान करता है। इसके अलावा भी जन्म कुंडली में कुछ योग है, जैसा मैं आपको हर बार बताते आया हूं कि नींद व्यक्ति को तब आती है जब वो सोचना बंद कर दे, एकदम शांत होकर के सो जाए, शांत होकर सोने का प्रयास करे। अब व्यक्ति के मन में ही व्यर्थ की चिंता कल्पना अधिक चल रही हो तो नींद नहीं आती। कई बार होता है कि आपको अगले दिन कोई बड़ा काम होने वाला है तो उसकी उत्सुकता रहती है कि हाँ ये कल होगा कल होगा, इसलिए भी कई बार नींद नहीं आती क्योंकि मन ज़्यादा उसमें सोचता है। फिर कई बार ऐसा भी होता है कि आपको किसी चीज़ की डर होती है तो भी नींद नहीं आती, या कोई बड़ा फैसला वगैरह आने वाला हो तो आपको डर हो उसका, तो उसमें भी इसी नींद की स्थिति डिस्टर्ब हो जाती है क्योंकि आपका मन विचलित हो जाता है। कोई आकस्मिक ऐसी घटना घटी आपके साथ में जिसने आपको अंदर से तोड़ करके रख दिया, तो वहां भी आपको नींद नहीं आएगी क्योंकि आप उसी बात को सोचते रहेंगे। तो जब तक आप सोचते रहेंगे तब तक आपका मन काम करता रहेगा और नींद आने नहीं देगा। इसीलिए नींद के लिए ये बोला जाता है कि प्रायः व्यक्ति थोड़ा शांत रह करके सोचे, मतलब शांत रह करके सोने का प्रयास करे और अपने मन पर काबू करने का प्रयास करे तो व्यक्ति को आसानी से नींद आ पाती है। और इसके अलावा फिर बोला जाता है कि रात्रि में थोड़ा ऐसा भोजन किया जाए जो आसानी से पच जाए। ऐसा भोजन कर लिया जो स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है, रात्रि के लिए अच्छा नहीं है, तो उसका असर भी नींद पर देखने को मिलता है। फिर एक और बात इसमें यह भी है कि यहाँ पर कुछ ग्रहों का प्रभाव भी है। जैसे नींद के लिए देखा जाए तो मन का शांत होना जरूरी है, तो मन को देखा जाएगा कुंडली के चंद्रमा से। अब चंद्रमा किसी कुंडली में पीड़ित नजर आता हो तो ऐसी स्थिति भी चंद्रमा की, मतलब आप केवल लग्न कुंडली में ना देखें, आपने देखा लग्न कुंडली में चंद्रमा पीड़ित है, आप बोला हो गया चलो पीड़ित है मतलब नींद की समस्या। चंद्रमा लग्न में अगर अच्छा दिख भी गया तो भी नवमांश में एक बार चेक जरूर करें, लग्न नवमांश दोनों से कंफर्म करें, दोनों में अगर वो किसी प्रकार से कमजोर नजर आता है तो ये समझ करके चले कि आपको ये नींद की समस्या देने में सक्षम है।
किसी व्यक्ति को आजीवन नींद की समस्या नहीं रहती। पर्टिकुलर कुछ दशाएँ कुछ भाव को एक्टिव करती है, कुछ दशाएँ ऐसी होती है जिसमें अगर जैसे मान लीजिए आपको मंगल की दशा लग रही है, राहु की दशा लग रही है, गुरु की लग रही है, किसी भी ग्रह की लग रही है, जिस ग्रह की महादशा है उससे बारहवें भाव में कोई पापक ग्रह बैठा हुआ है तो उस महादशा के अंदर वो पापक ग्रह भी अपना असर देगा और अपना असर इस प्रकार देगा कि आपकी नींद को डिस्टर्ब करेगा। ये मुख्य बात है। तो इसीलिए यहाँ पर कहने की बात यही है कि जो भी ग्रह उससे बारहवें भाव की स्थिति आपको देखना है अगर दशा में एक्टिव है तो, अन्यथा बारहवें भाव की लग्न कुंडली में स्थिति देखिए, चंद्रमा से बारहवें भाव की स्थिति देखिए, चंद्रमा की स्वयं की स्थिति देखिए वो किस प्रकार का है। अगर चंद्रमा वायु तत्व की राशि में हो, यानी मिथुन राशि, तुला राशि, कुंभ राशि या फिर कर्क राशि, मीन राशि और वृश्चिक राशि, इनमें अगर चंद्रमा हो तो ये मन को अशांत करता है, चिंतित करता है। अन्य किसी भाव में शनि राहु आदि से पीड़ित होगा तो भी इसे खराब समझना चाहिए। विशेषकर आपका जो चंद्रमा है, अगर मान लीजिए वो राहु के साथ बैठा हुआ है, बुध भी, बुध को बुद्धि का कारक माना गया है तो अधिक कल्पना चिंता बुध भी देता है, तो बुध अगर शनि के साथ बैठा हुआ है तो ये स्थिति भी आपको नींद की समस्या देती है। अगर ये विशेष स्थिति मिथुन या कन्या में बनी हुई हो, मतलब मिथुन राशि में या कन्या राशि में, तो भी ये प्रभाव अधिक देखने को मिला। मतलब चंद्रमा राहु या बुध शनि इनकी युति मिथुन राशि में हो या कन्या राशि में हो तो इसका ज्यादा प्रभाव देखने को मिला। फिर इसके अलावा जन्म कुंडली का पंचम भाव आपके सोचने की क्षमताओं को दर्शाता है, आपकी बुद्धि को दर्शाता है। तो आप अब जितना व्यक्ति कई बार बुद्धिमान होता है उतनी अधिक बातें सोचता है, रात को भी कुछ ना कुछ पढ़ने का सीखने का मन करेगा उसका, तो वो उसके कारण भी नहीं सो पाता है। तो पंचम भाव भी आपका, और पंचम भाव में बता चुका हूं मनोरंजन का भी है। जिनके राहु पंचम भाव में होते हैं वो अधिक मोबाइल चलाते हैं, देर रात भी हो जाएंगे तो मोबाइल चलाते रहेंगे, तो उस कारण भी नींद नहीं आएंगी। तो ये प्रमुख बात है, क्योंकि पंचम भाव मनोरंजन का है। तो आजकल अगर देखा जाए तो हर व्यक्ति ज़्यादातर अपने आप में रहना पसंद करता है, ज़्यादा किसी से घुलना मिलना पसंद नहीं करता। अब ऐसी स्थिति में अगर आप देखेंगे तो पंचम भाव अगर एक्टिव व्यक्ति करेगा, उसको अगर खुद को कैसे भी एंटरटेन करना है, खुश रहना है उसको, तो क्या करेगा, मोबाइल चलाने लग जाएगा, जो उसकी रुचि की चीज़ें है वो देखने लग जाएगा। तो ये चीज़ें भी व्यक्ति को नींद की समस्या धीरे धीरे करके दे देती है। क्योंकि एक जैसा मोबाइल चलाने से भी क्या होता है कि जैसे एक तो आप सामने बैठकर टीवी देख रहे हैं, तो टीवी देख रहे हैं तो वहाँ नींद की समस्या इतनी नहीं आती, क्योंकि आप एक लिमिट तक देखेंगे, दूर से देख रहे हैं और लाइट आपकी चालू है, फिर आप उस प्रकार से देख रहे हैं तो इतनी समस्या नहीं आती। अगर वैज्ञानिकों की माने तो जो नींद से जुड़े हुए हार्मोन होते हैं वो लाइट बंद होने पर मतलब शरीर से निकलते हैं।
लाइट बंद होगी तो फिर वो माइंड को सिग्नल जाएगा कि हाँ मतलब व्यक्ति सोने वाला है, इसलिए वो जो नींद वाले हार्मोन है वो बढ़ने, बनने चालू होते हैं और वो धीरे धीरे फैल जाते हैं। अब आप रात में सोए तो सही, लेकिन आपने मोबाइल ले लिया अपने हाथ में, मोबाइल ले लिया, आप उसे देख रहे हो, तो उसकी जो रोशनी आँखों पर पड़ती है वो भी माइंड को ये सिग्नल नहीं देती कि आपको नींद आने वाली है। तो इसलिए कई बार होता कि मोबाइल रात को लाइट आदि बंद करने के बाद चलाने से भी नींद की समस्या सामने खड़ी हो जाती है। और मोबाइल आप जानते हैं राहु के प्रतिनिधित्व में आता है और राहु चंद्रमा को सीधे पकड़ लेता है, क्योंकि रात पर चंद्रमा का असर और उसमें राहु का प्रभाव, तो ये आपके लिए नींद की समस्या उत्पन्न कर देता है। फिर आपका किसी काम में मन भी नहीं लगेगा, एक अलग सी उदासीनता चिंता आपके मन में चलती रहेगी, बेचैनी चलती रहेगी। तो इसीलिए आपको इसका ध्यान रखना है। फिर देखो चंद्रमा पीड़ित होगा तो वो एंजाइटी का, डिप्रेशन का या अन्य किसी तनाव का कारण बन जाएगा। तो अब ये तनाव आदि भी क्या करता है व्यक्ति को, इतनी चिंता देता है कि व्यक्ति कई बार सो नहीं पाता जल्दी, तो ये सब बातें हो जाती है। फिर कुछ योग और मिलाना हो तो पंचम भाव पीड़ित हो, पंचमेश किसी प्रकार से पीड़ित हो रहा हो, गुरु की स्थिति खराब हो रही हो, कुंडली के तीसरे भाव में पापक ग्रह हो। अब आप सोचेंगे तीसरे भाव के पापक ग्रह से क्या लेन देन, या दो तीन बातें हैं। पहला तो ये तीसरे भाव में पापक ग्रह होंगे तो आपको मेहनती बनाएँगे, बहुत अधिक काम में लगा करके रखेंगे। अब आप अपने जीवन से थोड़े से ऊब भी जाएँगे कि इतना संघर्ष कर लिया, इतनी भागदौड़ कर ली, लेकिन अच्छा प्रभाव नहीं मिल रहा। उसमें भी फिर गुरु पीड़ित हो जाए आपके, तो गुरु पीड़ित हो जाने से आपको वो बैठकर काम नहीं करवाएगा, आपसे भागदौड़ करके काम करवाएगा, तो वो बात भी आ जाएँगी उसके अंदर। तो ऐसी चीजों में क्या होता है कि व्यक्ति थोड़ा सा उलझ जाता है अपने काम में, और वो काम के उलझने के कारण ही कहीं ना कहीं नींद की समस्या उसे सामने आ जाती है, एंजाइटी डिप्रेशन उससे किसी न किसी कारण से हो जाता है। गुरु पीड़ित किस प्रकार से होंगे, वो राहु के साथ हो, वो केतु के साथ भी अगर किसी खराब भाव में हो, शनि आदि से पीड़ित हो, शनि की दृष्टि हो, शनि के साथ होते हो, किसी खराब भाव में जहाँ अच्छे फल नहीं देते वहाँ बैठे हुए हो, तो ये सब गुरु को कमजोर करता है। इसके अलावा अगर आप ये देखें कि कुछ और सूत्र बता देता हूं मैं आपको कि आप मान लीजिए अष्टम भाव में चंद्रमा, मंगल और शनि तीनों बैठे हुए हैं, तो चंद्रमा पीड़ित है, तो ये भी आपकी नींद की समस्याओं को बढ़ाने का या नींद न आने की स्थिति को देने का काम करेगा। एंजाइटी, डिप्रेशन आदि जैसी स्थिति भी ये दे सकता है। बुध जहां पीड़ित होगा तो व्यक्ति को नर्वस सिस्टम से जुड़े रोग हो सकते हैं। मतलब मैं कहूँ कि कोई मतलब उसके नसों से जुड़े कोई समस्या हो जाए, माइंड की कोई नस आदि में प्रॉब्लम हो जाए, वो चीज़ें देखने को मिल सकती है। फिर एक और बात यहाँ पर देखने योग्य है कि लग्नेश की स्थिति किस प्रकार की, लग्नेश शुभ होता है तो वो रोग से बचाता है, सूर्य अच्छा होता है तो रोग से बचाता है, तो उनकी स्थिति भी आप देखिए। अंत में यहाँ पर कुछ चार पांच सूत्र बता रहा हूँ, इसे मिलाइए, हंड्रेड परसेंट जिनकी कुंडली मिलते हैं आप देख पाएंगे उनको नींद की समस्या होती है। लग्न में सूर्य बैठे हो और सप्तम भाव में शनि बैठे हुए हो, यानी सूर्य और शनि आमने सामने हो, लग्न में सूर्य सप्तम में शनि, तो आप देख पाएंगे ऐसे व्यक्ति को कहीं ना कहीं नींद की समस्या होंगी या वो दशा आदि जो खराब होंगी उसके अंदर इसका प्रभाव मिलेगा।
यहाँ पर लग्न में शनि अगर बैठे हुए हो, पंचम में, सप्तम में या नवम में अगर मंगल बैठे हुए हो, तो ये स्थिति भी व्यक्ति को नींद की समस्या देती है। अगर जन्म कुंडली के लग्न में गुरु बैठे हुए हो और सप्तम भाव में शनि या मंगल में से कोई है, तो ऐसी स्थिति भी व्यक्ति को नींद की समस्या प्रदान करती है और व्यक्ति को नींद, कई बार नींद से जुड़े रोग जो हो जाते हैं वो फिर एंजाइटी, डिप्रेशन आदि कारण नींद ना आए या अन्य किसी कारण से नींद ना आए, ये आप देख सकते हैं। और फिर इसके अलावा आप ये देख सकते हैं कि चंद्रमा किसी भाव में भी राहु, केतु या शनि इनमें से किसी से दृष्टि में हो, इनसे किसी से पीड़ित हो, तो ये प्रभाव देखने को मिल सकता है। चंद्रमा बुध के नक्षत्र में हो तो भी ये कहीं ना कहीं आपको देखने को मिल सकता है। और उसमें भी अगर बुध के नक्षत्रों में अंतिम चरण में, आप जानते हैं कि जो गंडांत नक्षत्र होते हैं, गंड मूल नक्षत्र होते हैं, उसमें बुध और केतु दोनों के नक्षत्र आते हैं, लेकिन बुध के नक्षत्र का अंतिम चरण एकदम लास्ट पॉइंट होता है। तो बुध के तीनों नक्षत्र अश्लेषा, ज्येष्ठा और रेवती, इन तीनों नक्षत्र के चौथे चरण में अगर चंद्रमा हो, तीसरे चरण में चंद्रमा हो, तो नींद की समस्या देने में ये भी सक्षम है। अब वही बात है, जो दशा से बारहवें भाव में पापक ग्रह होंगे, जो दशा से अशुभ अवस्था में ग्रह योग होंगे, आपकी कुंडली का अकारक ग्रह पीड़ित अवस्था का ग्रह होगा, तो उस समय अवधि पर आपको नींद की समस्या अधिक सामना उसका करना पड़ सकता है, नींद की समस्या अधिक परेशान कर सकती है। उपाय क्या करें? उपाय के लिए सबसे अच्छा रहेगा, पंचम भाव का कारक भी गुरु है और बारहवें भाव का नैसर्गिक रूप से काल पुरुष की कुंडली के आधार पर जो स्वामी है वो भी गुरु है, तो गुरु को बलवान करे। अपने माथे पर केसर का तिलक लगाए, कंठ पर भी केसर का तिलक लगाए, वो भी अच्छा रहता है। साथ ही साथ आपको ये करना चाहिए कि गुरु के बीज मंत्र का जाप करें, ओम ब्रीम बृहस्पति नमः, इसका ही जाप करें। किसी भी लोगों की सहायता करते रहे, उनके खाने की वस्तु विशेषकर दान किया करें, उनको कैसे न कैसे आप सपोर्ट किया करें तो अच्छा रहता है। इसे धीरे धीरे करके आपकी स्थिति अच्छी होती है। मंदिर जाया करें, मंदिर की साफ सफाई में योगदान दिया करें, ये भी बहुत बढ़िया प्रभाव आपको दे सकता है। बुध की स्थिति को अच्छा करना है तो इसके लिए एक और अच्छा उपाय ये भी होता है कि आप बुध के अच्छे प्रभाव भी लेने के लिए गणेश जी की पूजा करें। अब देखिए, बुध और गुरु दोनों के लिए कंबाइंड रूप में कहा जाता है कि भगवान विष्णु की आराधना किया जाए, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ किया जाए। अब कई बार होता है कि वो इतना बड़ा है कि वो अब सभी के लिए संभव ना हो पाए, लेकिन जो ज़्यादा परेशान है उन्हें चाहिए कि विष्णु सहस्त्र नाम का श्रवण ही करना प्रारंभ कर दे। धीरे धीरे करके उससे भी देखने को मिलेगा कि कुछ ही दिनों में इसके जो नकारात्मक फल नींद के हैं वो दूर होना चालू हो जाएंगे।
मेडिटेशन करना ये भी बहुत अच्छा होता है। मतलब एक समय निर्धारित कर लिया और उस समय पर ध्यान कर रहे हैं, योगा प्राणायाम कर रहे हैं, वो बहुत हद तक व्यक्ति को रिलीफ देता है। आप डॉक्टरी सलाह आदि ले सकते हैं, कुंडली के अनुसार भी उपाय कर सकते हैं, उससे जरूर से आपको अच्छा परिणाम मिलेगा और आप देखेंगे कि नींद की समस्या से धीरे धीरे करके ही आपको मुक्ति मिल जाएगी। फिर जब दशा आदि अच्छी आ रही होंगी तो वो आपको सकारात्मक प्रभाव दे पाएंगी। तो ये कुछ जानकारी होती है, मतलब ये कुछ ग्रह अवस्था होती है, इनके उपाय मैंने आपको बताए। अगर आपकी कुंडली में भी इन, इनमें से कोई ग्रह अवस्था मिलती हो, आपके घर परिवार में किसी की स्थिति में मिलती हो, तो जो उपाय मैंने बताए वो उनको करने को कहे। जैसे ग्रह के कारण समस्या आ रही उसका दान करके भी आप उससे अच्छा प्रभाव प्राप्त कर सकते हैं। बाकी अगर कोई भी प्रश्न हो इससे जुड़ा तो आप वीडियो में कमेंट करके बता सकते हैं। वैसे तो मेडिकल एस्ट्रोलॉजी पर कभी वीडियो बनाई नहीं है, लेकिन आगे बीच-बीच में मैं आपको कोई ना कोई श्रृंखला देता रहूँगा इस तरह की भी, जिससे ये विषय भी साथ-साथ चलता रहे। क्योंकि देखा जाए तो रोग आदि की जो प्रभाव है कई बार डॉक्टर आदि पकड़ नहीं पाते, तो कुंडली के सहारा लेकर उसका निदान और उपाय किया जा सकता है, वो भी असर दिखाते हैं। तो ये कुछ जानकारी आगे भी मैं आपको देता रहूँगा। उन वीडियो को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत।